इसीलिए sanjeev kumar उस तपस्वी साधु को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानते थे। उन्हें लगता था किसी की ज़िंदगी की पूरी कहानी को केवल एक वीडियो में समेट देना मुश्किल है। मुश्किल है, नामुमकिन नहीं। आज मैं आपके लिए bollywood के versatile actor के नाम से मशहूर actor sanjeev kumar की ज़िंदगी की पूरी कहानी लेकर आया हूं। चौल में रहने वाला एक गरीब लड़का कैसे बन गया फिल्मों का इतना मशहूर अभिनेता? अपनी बहन के लिए कैसे bollywood के पहले सुपरस्टार राजेश खन्ना से थप्पड़ खा लिया sanjeev kumar ने? फिर क्या है राजेश खन्ना और sanjeev kumar की कट्टर दुश्मनी की कहानी? मशहूर एक्ट्रेस नूतन के साथ sanjeev kumar ने ऐसी कौन सी घटिया, नीच और ओछी हरकत कर दी जिससे नाराज होकर नूतन ने सबके सामने sanjeev kumar को पीट दिया? कैसे sanjeev kumar की एक गलतफहमी के चलते sanjeev kumar और हेमा मालिनी की होती होती शादी टूट गई? क्यों sanjeev kumar ने जिंदगी भर ना ही खुद शादी की और ना ही अपनी प्रेमिका को शादी करने दी? और आखिर में सबसे दिलचस्प, क्यों एक तपस्वी साधु ने sanjeev kumar की नृशंस हत्या कर दी, वो भी असलियत में, फिल्म में नहीं? इन तमाम सवालों के जवाब आपको मिलेंगे सिर्फ इस एक वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। sanjeev kumar का जन्म 9 जुलाई सन 1938 को गुजरात के सूरत में हुआ। बहुत कम लोगों को मालूम है कि sanjeev kumar का असली नाम sanjeev kumar था ही नहीं। sanjeev kumar का असली नाम था हरिहर जरीवाला। प्यार से sanjeev kumar के दोस्त उन्हें हरि भाई कहकर बुलाते थे। sanjeev kumar एक गुजराती लेवा पटेल फैमिली से बिलोंग करते थे। उनके पिताजी का नाम था जेठालाल जरीवाला, जो कि जरी का बिजनेस किया करते थे, और उनकी माँ का नाम था शांताबेन जरीवाला, जो कि एक हाउसवाइफ थी। जब sanjeev kumar केवल एक दो साल के थे तभी उनका पूरा परिवार सूरत से शिफ्ट होकर बम्बई आ गया। बम्बई के भूलेश्वर इलाके के नानावती विद्यालय से sanjeev kumar ने अपनी स्कूल की पढ़ाई पूरी की। स्कूल की पढ़ाई के दौरान ही एक दिन अचानक ही sanjeev kumar के पिताजी जेठालाल जरीवाला की मौत हो गई। पिता जेठालाल जरीवाला की इस असामयिक मौत से sanjeev kumar के पूरे परिवार पर एक बड़ा गहरा आर्थिक संकट आ गया।
जिसकी वजह से sanjeev kumar और उनके परिवार को एक अच्छा खासा घर छोड़कर बगल की चौल में रहने के लिए मजबूर होना पड़ा। स्कूल की पढ़ाई के दिनों के दौरान से ही sanjeev kumar को फिल्में देखने का बहुत शौक था। फिल्में देखना उन्हें बहुत अच्छा लगता था। हर नई रिलीज हुई फिल्म देखा करते थे। बड़ी खराब आर्थिक स्थिति थी, मगर फिर भी संजीव फिल्म देखने के लिए अपनी माँ शांताबेन से जैसे तैसे भी जुगाड़ करके पैसे निकलवा ही लिया करते थे। इतनी ज़्यादा फिल्में देखने का ही ये नतीजा था कि जब तक संजीव 17-18 साल के हुए तब तक उन्होंने तय कर लिया था कि अपनी ज़िंदगी में उन्हें एक फिल्म एक्टर ही बनना है, फिल्मों में हीरो ही बनना है। मगर जब तक संजीव फिल्म एक्टर बनने की कोशिशें शुरू करते, उसके पहले ही उनकी खुद की माँ शांताबेन ने ही उनके सामने एक ऐसी मुश्किल खड़ी कर दी जिसका पार पाना उनके लिए बड़ा मुश्किल था। जब संजीव 18 साल के थे तब उनकी माँ शांताबेन ने उनकी शादी तय कर दी, उनके पड़ोस की ही एक लड़की से जिसके साथ संजीव की बचपन से दोस्ती थी और वो लड़की संजीव को बहुत पसंद भी करती थी। संजीव ने अपनी माँ शांताबेन को बहुत बार समझाने की कोशिश की कि वो उससे शादी नहीं करना चाहते, मगर उनकी माँ शांताबेन समझने को तैयार ही नहीं थी। लिहाजा sanjeev kumar को उस लड़की और उसके माँ-बाप के सामने ये बात कबूलनी पड़ी कि वो उस लड़की से शादी नहीं करना चाहते। तब कहीं जाकर sanjeev kumar की ये शादी टूटी। अब संजीव सोचने लगे कि वो फिल्मों में हीरो किस तरह से बन सकते हैं। संजीव ने सोचा कि अगर उन्हें फिल्मों में हीरो बनना है तो उन्हें एक्टिंग की प्रोफेशनल ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी। संजीव को मालूम चला कि फिल्मालय प्रोडक्शंस हाउस का एक अपना एक्टिंग स्कूल है जिसका नाम है फिल्मालय एक्टिंग स्कूल। वहाँ बहुत अच्छी एक्टिंग की ट्रेनिंग दी जाती है और वो और एक्टिंग स्कूल से ज़रा सस्ता भी पड़ता है। sanjeev kumar ने एडमिशन के लिए अप्लाई किया, उन्होंने टेस्ट दिया, उनका सिलेक्शन भी हो गया, मगर जब फीस देने की बात आई तो संजीव ने हाथ खड़े कर दिए, क्योंकि औरों के लिए सस्ती फीस भी उनके लिए महंगी थी। संजीव चुपचाप मायूसी के साथ वापस अपने घर लौट आए। sanjeev kumar की official biography sanjeev kumar an actor's actor के मुताबिक sanjeev kumar सीधे अपने कमरे में जाकर अपने बेड पर लेट गए और सोचने लगे कि आज अगर उनके पिताजी जेठालाल जिंदा होते तो उनके पास पैसों की इतनी तंगी न होती कि वो अपनी फीस भी नहीं भर पा रहे हैं। संजीव ने बचपन से ही अपनी माँ शांताबेन को संघर्ष करके परिवार का पालन पोषण करते देखा था, इसलिए वो अपनी माँ से शिकायत भी नहीं कर सकते थे कि उनके पास इतने पैसे भी नहीं कि वो अपनी एडमिशन फीस भर पाएँ।
संजीव ने भले ही अपनी माँ शांताबेन से कुछ नहीं कहा था, मगर उनकी माँ शांताबेन संजीव का चेहरा देखकर ही समझ गई थी कि कुछ तो हुआ है। संजीव की माँ शांताबेन संजीव के पास आई। उन्होंने संजीव का सर उठाकर अपनी गोद में रखा और बहुत प्यार से उनका सर सहलाते हुए पूछा कि क्या बात है। संजीव ने पहले तो टाल मटोल किया, मगर जब उन्होंने बार बार चार पांच बार पूछा तो संजीव ने बहुत रुआंसे होकर उन्हें सारी बात बताई। शांताबेन ने संजीव की पूरी बात सुनी, फिर एक मिनट सोचने के बाद कहा, इसमें कौन सी बड़ी बात है, मैं ऐसा करती हूँ कि शादी के वक्त मुझे जो गहने मिले थे मैं उन गहनों को बेच देती हूँ। वैसे भी अब मैं विधवा हो चुकी हूँ, संस्कारों के मुताबिक मैं गहना नहीं पहन सकती, तो वो गहने मेरे किसी काम के तो हैं नहीं। मैं वो गहने बेच देती हूँ, गहने बेचकर जो पैसे मिलेंगे उससे तुम अपनी फीस भरकर अपना एडमिशन करवा लेना। मगर संजीव के लिए ये तो नाकाबिले बर्दाश्त था कि वो अपने चक्कर में अपनी माँ के गहने बिकवा दें, लिहाजा संजीव ने सीधे इनकार कर दिया। अब इसके बाद तकरीबन घंटे भर तक संजीव और उनकी माँ शांताबेन में बहस छिड़ गई और इस घंटे भर की बहस का नतीजा ये निकला कि sanjeev kumar की माँ शांताबेन ने अपने गहने बेचे नहीं, उन्हें गिरवी रख दिए। sanjeev kumar ने मन ही मन उस दिन ठान लिया था कि जिस दिन उनके हाथ में पैसे आएंगे सबसे पहले वो अपनी माँ शांताबेन के गहने ही छुड़वाएंगे। शांताबेन ने जो गहने गिरवी रखे और उससे जो पैसे मिले उन पैसों से sanjeev kumar ने फिल्मालय एक्टिंग स्कूल में एडमिशन लिया और वहाँ पर मशहूर डायरेक्टर पी डी शनॉय की ट्रेनिंग में उन्होंने एक्टिंग की प्रोफेशनल ट्रेनिंग ली। इसके बाद इंडियन पीपल्स थिएटर एसोसिएशन यानी इप्टा को ज्वाइन कर लिया और इप्टा के तहत थिएटर शोज करने लगे। एक रोज़ की बात है, संजीव रोज़ की ही तरह इप्टा के तहत होने वाले एक शो में अपनी एक्टिंग के जलवे बिखेर रहे थे। मगर ये कोई आम शो नहीं था, बहुत ही खास शो था, क्योंकि इस शो को देखने के लिए bollywood के मशहूर डायरेक्टर सूरज बड़जात्या के पिताजी मशहूर प्रोड्यूसर ताराचंद बड़जात्या आए हुए थे। ताराचंद बड़जात्या को संजीव सभी कलाकारों में जरा अलहदा से लगे। ताराचंद बड़जात्या ने पर्सनली शो खत्म होने के बाद sanjeev kumar से मुलाकात की और sanjeev kumar को अगले दिन अपने ऑफिस आने के लिए कहा ताकि संजीव उनकी अगली नई फिल्म में हीरो के रोल के लिए अपना ऑडिशन दे दें। संजीव बहुत उत्साह के साथ वहां गए, उन्होंने अपना ऑडिशन दिया। ताराचंद बड़जात्या ने पूरा ऑडिशन देखा, मगर ऑडिशन पर अपना जजमेंट देने की बजाय ताराचंद ने संजीव से पूछा कि तुम्हें क्या लगता है तुमने कैसा ऑडिशन दिया। अब संजीव सोचने लगे कि अगर उन्होंने कहा कि बहुत अच्छा बहुत अच्छा तो ये अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए संजीव ने कह दिया अच्छा नहीं था, मेरे हिसाब से तो बड़ा बेकार था, बुरा था। यही संजीव से गलती हो गई। जब आप खुद अपने काम को अच्छा नहीं कहोगे तो दूसरों से कैसे उम्मीद कर सकते हो कि वो आपके काम को अच्छा कहे। लिहाजा ताराचंद बड़जात्या ने संजीव को उस रोल के लिए रिजेक्ट कर दिया।
अपने पहले मौके पर मिली अपनी पहली ही नाकामयाबी से sanjeev kumar को बड़ा तगड़ा झटका लगा। अब संजीव की ज़िंदगी के वो दिन शुरू हो गए जब वो एक प्रोडक्शन हाउस से दूसरे प्रोडक्शन हाउस, एक डायरेक्टर के ऑफिस से दूसरे डायरेक्टर के ऑफिस अपना जूता घिसने लगे। हालांकि sanjeev kumar अकेले नहीं थे, उनके साथ उनके सेक्रेटरी जमुना लाल भी थे। मुझे मालूम है सेक्रेटरी वाली बात सुनकर आप चौंक गए होंगे, क्योंकि आप सोच रहे होंगे कि sanjeev kumar ने सेक्रेटरी रख लिया, मगर उन्हें तो अभी कामयाबी मिली नहीं थी, वो तो नाकामयाब थे। मगर आपको बता दूं कि sanjeev kumar bollywood के आज तक के इतिहास के वो अलहदा एक्टर हैं जिन्होंने कामयाबी मिलने से पहले ही अपना सेक्रेटरी रख लिया था। असल में sanjeev kumar ने सेक्रेटरी रखा नहीं था, जमुना लाल उनके बहुत अच्छे दोस्त थे और खुद अपनी मनमर्जी से ही उनके सेक्रेटरी बन गए थे। जमुना लाल ने ही संजीव को ये सलाह दी थी कि उनका नाम हरिहर जरीवाला एक फिल्म के हीरो के तौर पर सूट नहीं करता, इसलिए वो अपना नाम बदल लें। बम्बई के चर्च गेट के सामने जय हिंद कॉलेज के बगल में एक चाय की टपरी पर बैठे-बैठे sanjeev kumar अपने लिए एक नया नाम सोच रहे थे। संजीव चाहते थे कि उनका नाम ऐसा हो जिसकी शुरुआत सा से हो, क्योंकि उनकी माँ का नाम सा से है, शांताबेन, और चूंकि Dilip Kumar, अशोक कुमार जैसे इतने बड़े-बड़े कलाकारों के नाम के आगे कुमार लगा था, इसलिए वो अपने नाम के आगे कुमार लगाना चाहते थे। इसीलिए sanjeev kumar ने बहुत सोचने के बाद अपना नाम तय किया संजय कुमार। मगर इसके कुछ दिन बाद ही फिल्म दोस्ती रिलीज हो गई और संजय खान bollywood के बहुत बड़े सुपरस्टार बन गए। अब एक ही इंडस्ट्री में दो-दो संजय, तो आनन फानन में ही संजीव ने तुरंत अपना नाम संजय से बदलकर संजीव कर लिया, sanjeev kumar. sanjeev kumar को हम हिंदुस्तानी, गुनहगार, आओ प्यार करें जैसी फिल्मों में छोटे-मोटे रोल ही मिल रहे थे, मगर sanjeev kumar एक बड़े ब्रेक की तलाश में थे। वो फिल्मों में हीरो बनना चाहते थे। sanjeev kumar की official biography Sanjeev Kumar an actor's actor के मुताबिक sanjeev kumar को एक बड़ा ब्रेक मिलने में, फिल्मों में हीरो का रोल मिलने में एक बड़ी अड़चन थी उनका पहनावा। sanjeev kumar हमेशा सफ़ेद रंग का कुर्ता पजामा पहने रहते थे और ये वो ज़माना था जब सफ़ेद रंग का कुर्ता पजामा पहने कोई लड़का फिल्मों में हीरो नहीं बन सकता था। इसी वजह से वी शांताराम से लेकर बी आर चोपड़ा, यश चोपड़ा, बिमल रॉय सरीखे बड़े-बड़े डायरेक्टर्स ने sanjeev kumar को अपनी फिल्म से निकाल दिया, केवल इसलिए कि चूंकि कुर्ता पजामा पहनने की वजह से उनका इम्प्रेशन बहुत ही ख़राब पड़ा था।
इसी वजह से sanjeev kumar के बहुत से दोस्तों ने उन्हें कई बार समझाया कि संजीव जब भी किसी डायरेक्टर प्रोड्यूसर से मिलने जाएं, स्क्रीन टेस्ट के लिए जाएं, ऑडिशन के लिए जाएं, तो कुर्ता पजामा पहनकर मत जाया करें। मगर जितनी बार ही संजीव को केवल कुर्ता पजामा पहनने की वजह से फिल्म से रिजेक्ट किया जाता, उन्हें रोल न दिया जाता, जितनी बार भी उनके दोस्त उन्हें कुर्ता पजामा पहनने से मना करते, sanjeev kumar के दिल में ये भूख उतनी ही बढ़ती जा रही थी कि वो यही सफ़ेद रंग का कुर्ता पजामा पहनकर फिल्मों में हीरो बनकर दिखाएंगे। साल दर साल गुजरने लगे। sanjeev kumar ने अपनी कोशिशें लगातार जारी रखी, मगर बहुत जूता घिसने के बाद भी वो सफल न हुए। जब इतनी कोशिशें करने के बाद भी असफलता ही हाथ लगी तो sanjeev kumar निराश होने लगे। sanjeev kumar की official biography sanjeev kumar an actor's actor के मुताबिक एक दिन sanjeev kumar ने अपने बहुत पक्के दोस्त और रामानंद सागर के मशहूर टीवी सीरियल रामायण में महर्षि वशिष्ठ का किरदार निभाने वाले मशहूर एक्टर सुधीर दलवी से एक मुलाकात के दौरान बातचीत में कहा कि वो फिल्मों में हीरो बनने का अपना ये बचपन का सपना छोड़कर साबुन का व्यापार शुरू करने की सोच रहे हैं। इस पर सुधीर दलवी ने उन्हें बहुत समझाया था, बहुत ढांढस बंधाया था। सुधीर दलवी ने उनसे कहा था कि वो थोड़ा इंतज़ार और करें, फिर देखें क्या होता है। ये थोड़ा और इंतज़ार ही sanjeev kumar के कैरियर में मील का पत्थर साबित हो गया। इस दौरान उनकी मुलाकात हो गई मशहूर डायरेक्टर एच एस रवैल से, जो उन दिनों अपनी नई film Sangharsh में Dilip Kumar के साथ काम करने के लिए एक को एक्टर की तलाश कर रहे थे। उन्होंने वो रोल sanjeev kumar को दे दिया। sanjeev kumar ने film Sangharsh में अपना 100% नहीं, अपना 1000% एफर्ट डाल दिया। film Sangharsh के एक सीन में Dilip Kumar के सामने शतरंज की बाजी बिछाए हुए sanjeev kumar जिस रुआब में कहते हैं, चाल तो चलो ठाकुर, सुनकर एच एस रवैल के साथ साथ Dilip Kumar साहब भी दंग रह गए। कुछ खबरों की माने तो इस सीन की शूटिंग खत्म होने के बाद Dilip Kumar ने धीमे से एच एस रवैल से कहा कि ऐसे एक्टरों को कहाँ से ढूंढ लाते हैं आप। उस वक्त मीडिया में इस बात की बहुत चर्चा हुई थी कि sanjeev kumar की एक्टिंग से Dilip Kumar डर गए। इसी वजह से पूरे bollywood में sanjeev kumar के लिए बहुत अच्छा पॉजिटिव परसेप्शन बन गया, बहुत अच्छी ब्रांडिंग हो गई। हालांकि film Sangharsh भी sanjeev kumar के लिए वो नहीं थी जिसकी sanjeev kumar को तलाश थी। Sangharsh फिल्म में वो हीरो नहीं थे बल्कि Dilip Kumar थे, मगर Sangharsh के तुरंत बाद ही उन्हें film Khilona ऑफर हो गई। मशहूर डायरेक्टर एल वी प्रसाद ने वैसे तो ये फिल्म मशहूर डायरेक्टर गुरुदत्त के लिए लिखी थी, मगर चूंकि गुरुदत्त का निधन हो गया इसलिए उन्होंने इस फिल्म में हीरो के तौर पर sanjeev kumar को साइन कर लिया। इस फिल्म के अपने किरदार की तैयारी के लिए sanjeev kumar ने सूरत में सचमुच एक ऐसे आदमी से मुलाकात की जो आग से बहुत ज़्यादा डरता था।
sanjeev kumar ने अपने किरदार की तैयारी के लिए सचमुच कुछ दिन मेंटल हॉस्पिटल में गुजारे, जहां उन्होंने पागलों की जीवन शैली को, उनकी ज़िंदगी को बहुत गहनता से ऑब्जर्व किया ताकि उनके कैरेक्टरिस्टिक्स को अपनी एक्टिंग में उतार सकें। सन 1970 में रिलीज होने वाली film Khilona sanjeev kumar के bollywood कैरियर की पहली कमर्शियल हिट फिल्म थी। इस फिल्म के रिलीज होने के बाद तो bollywood में sanjeev kumar के कैरियर का सूर्य ऐसा चमका कि फिर अस्त ही न हुआ। इसके बाद अर्जुन पंडित, ये ही है जिंदगी, नया दिन नई रात, देवता, राम तेरे कितने नाम, शोले, गुड्डी, अनामिका, कत्ल, शिकार, उलझन, मनचली, बीवी ओ बीवी, पति पत्नी और वो, हीरो, त्रिशूल, जानी दुश्मन, सिलसिला और अंगूर जैसी कई कालजयी फिल्मों में sanjeev kumar ने कई कालजयी किरदार निभाए। इस दौरान sanjeev kumar ने एक फिल्म में काम किया जिस फिल्म का नाम था गौरा। उस फिल्म में उनके अपोजिट उनकी हीरोइन थी नूतन। ये फिल्म सुपरहिट साबित हुई। इसके बाद sanjeev kumar और नूतन एक और फिल्म में साथ काम कर रहे थे जिस फिल्म का नाम था देवी। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान एक दिन नूतन ने एक फिल्म मैगजीन में एक ब्लॉग पढ़ा जिसमें उनके और sanjeev kumar के बारे में, उनके रिश्ते के बारे में तरह-तरह की गॉसिप्स की गई थी। नूतन ने पहले पहल तो इन गॉसिप्स को हंसी मजाक में उड़ा दिया कि ये तो मीडिया की आदत है, मगर धीरे-धीरे ऐसे गॉसिप्स बढ़ने लगी। नूतन अक्सर ही अपने और sanjeev kumar के रिश्तों के बारे में ऐसी गॉसिप्स पढ़ा करती। धीरे-धीरे तो ये गॉसिप्स यहाँ तक पहुँच गईं कि नूतन को sanjeev kumar से प्यार हो गया है, नूतन sanjeev kumar से शादी करना चाहती हैं। नूतन को इन गॉसिप्स के होने पर बहुत दुख था और इससे भी ज़्यादा दुख तो उन्हें तब हुआ जब नूतन के मुताबिक नूतन के एक विश्वसनीय सूत्र ने उन्हें बताया कि खुद sanjeev kumar ही मीडिया में ऐसी बातें फैला रहे हैं, मीडिया को ऐसी बातों की गॉसिप बाइट्स दे रहे हैं। नूतन के मुताबिक नूतन के उस विश्वसनीय सूत्र ने नूतन को बताया कि पिछली शाम भी जब sanjeev kumar ने कुछ मीडिया पर्सन्स को ऐसी गॉसिप बाइट्स दी हैं तब वो sanjeev kumar के साथ मौजूद था। नूतन को sanjeev kumar की ऐसी घटिया हरकत बिल्कुल ही नागवार गुजरी। नूतन के मुताबिक वो एक शादीशुदा औरत थी, एक बच्चे की माँ थी। sanjeev kumar को कोई हक नहीं था उन्हें इस तरह से बदनाम करने का। लिहाजा अगले ही दिन नूतन ने शूटिंग के समय sanjeev kumar से इस विषय पर बात करने की सोची। अब नूतन ऐसे गंभीर मुद्दे पर sanjeev kumar के साथ गंभीर होकर बात करना चाहती थी और sanjeev kumar नूतन के साथ ऐसे अनसीरियस तरीके से पेश आ रहे थे कि नूतन को उन पर बहुत तेज गुस्सा आ गई। नूतन ने सबके सामने sanjeev kumar के गाल पर जोर का चांटा जड़ दिया। उस वक्त इस बात की बहुत चर्चा हुई थी कि नूतन ने गुस्से में आकर सबके सामने ही sanjeev kumar को एक थप्पड़ दे मारा।
फिल्म सीता और गीता के एक गाने की शूटिंग के दौरान sanjeev kumar और हेमा मालिनी एक स्केटबोर्ड पर से बहुत बार गिरे थे। sanjeev kumar की official biography Sanjeev Kumar an actor's actor के मुताबिक यही वो पल था जब sanjeev kumar और हेमा मालिनी एक दूसरे को पसंद करने लगे। sanjeev kumar और हेमा मालिनी एक दूसरे के प्यार में इस कदर डूब गए कि दोनों ही एक दूसरे से शादी करना चाहते थे। मगर sanjeev kumar की मां शांताबेन इस शादी के खिलाफ थी। sanjeev kumar की मां शांताबेन अपने घर के लिए एक फिल्म एक्ट्रेस बहू को नहीं चाहती थी, लिहाजा उन्होंने इस शादी के लिए इनकार कर दिया। लेकिन फिर भी आखिरकार हेमा मालिनी ने sanjeev kumar की मां शांताबेन को इम्प्रेस कर ही लिया। इस कदर इम्प्रेस कि वही शांताबेन जो sanjeev kumar और हेमा मालिनी की शादी के खिलाफ थी, वही शांताबेन अपने हाथों में मिठाई का डब्बा लेकर खुद चेन्नई हेमा मालिनी के घर पहुंची। हेमा मालिनी की मां प्रिया चक्रवर्ती से हेमा मालिनी और sanjeev kumar की शादी के बारे में बात करने के लिए। रिपोर्ट्स के मुताबिक हेमा मालिनी की मां प्रिया चक्रवर्ती भी sanjeev kumar और हेमा मालिनी की इस शादी से बहुत खुश थीं, मगर उनकी एक शर्त थी। उनकी शर्त ये थी कि शादी के बाद भी उनकी बेटी हेमा मालिनी का फिल्म कैरियर जैसे का तैसा चलता रहेगा, यानी हेमा शादी के बाद अपना फिल्म कैरियर छोड़ेंगी नहीं। इस शर्त के लिए ना ही शांताबेन तैयार थीं और ना ही sanjeev kumar तैयार थे। sanjeev kumar और शांताबेन ने पहले से ही सोच रखा था कि शादी के बाद हेमा अपना फिल्म कैरियर पूरी तरह से छोड़ देंगी। हेमा मालिनी अच्छी तरह से जानती थी कि sanjeev kumar यही चाहते हैं, मगर वो अपनी माँ के पॉइंट ऑफ व्यू को भी समझ रही थी। लिहाजा हेमा मालिनी ने sanjeev kumar से कहा कि वो उन्हें थोड़ा सा समय दें। जैसे जैसे bollywood में ये बात फैलती जाएगी कि शादी के बाद हेमा मालिनी फिल्मों में काम नहीं करेंगी और जल्दी ही वो शादी करने वाली हैं, तो धीरे धीरे ऑटोमेटिक उन्हें फिल्म ऑफर्स मिलने कम हो जाएंगे। जब फिल्म ऑफर्स मिलने ही कम हो जाएंगे तब उनकी माँ प्रिया चक्रवर्ती के पास भी कोई तर्क नहीं रह जाएगा। तब वो आराम से शादी के बाद अपना फिल्म कैरियर पूरी तरह से छोड़ देंगी और घर परिवार पर फोकस करेंगी। मगर sanjeev kumar को हेमा मालिनी की इस बात पर पूरी तरह से भरोसा नहीं था। वो हेमा को समय नहीं देना चाहते थे। बस इसी बात को लेकर sanjeev kumar और हेमा मालिनी के रिश्तों में दरार पड़नी शुरू हो गई। दोनों में झगड़े शुरू हो गए, दोनों में गलतफहमियां होने लगी और फिर तो एक ऐसी गलतफहमी हो गई कि उसने इन दोनों के इस रिश्ते को पूरी तरह से तोड़ कर रख दिया। हुआ ये कि I N T यानी इंडियन नेशनल थिएटर ने एक हॉलीवुड फिल्म का एक बहुत ही शानदार प्रीमियर ऑर्गेनाइज करवाया और sanjeev kumar को उस प्रीमियर में चीफ गेस्ट के तौर पर बुलाया गया।
sanjeev kumar को ये तो मालूम था कि उन्हें चीफ गेस्ट के तौर पर बुलाया गया है, मगर ये नहीं मालूम था कि उसी प्रीमियर पर उनके कट्टर दुश्मन राजेश खन्ना को भी चीफ गेस्ट के तौर पर बुलाया गया है। राजेश खन्ना और sanjeev kumar की कट्टर दुश्मनी की भी अपनी अजब कमाल की कहानी है। राजेश खन्ना और sanjeev kumar के बीच ये कट्टर दुश्मनी तब से शुरू हो गई थी जब से sanjeev kumar राजेश खन्ना की गर्लफ्रेंड अंजू महेंद्रू के मुंह बोले भाई बन बैठे थे और अंजू महेंद्रू ने sanjeev kumar को हर रक्षाबंधन पर राखी बांधना शुरू कर दिया था। तब से कई दफ़े ऐसा हो चुका था कि जब जब राजेश खन्ना अंजू महेंद्रू के साथ झगड़ा करते, sanjeev kumar एक भाई होने के नाते राजेश खन्ना को धमकाने पहुंच जाते। sanjeev kumar कई बार अंजू महेंद्रू को राजेश खन्ना से ब्रेकअप कर लेने की, राजेश खन्ना को छोड़ देने की सलाह भी दे चुके थे, जिसकी वजह से राजेश खन्ना sanjeev kumar से खार खाने लगे थे। इसी वजह से एक फिल्म की शूटिंग के दौरान एक सीन में राजेश खन्ना को sanjeev kumar को एक धीमा थप्पड़ मारना था, मगर राजेश खन्ना ने जानबूझकर एक जोर का थप्पड़ मार दिया और ये बात sanjeev kumar भी समझ गए थे कि राजेश खन्ना ने जानबूझकर उन्हें जोर का थप्पड़ मारा है। इसी वजह से उस फिल्म के बाद sanjeev kumar ने कभी राजेश खन्ना के साथ काम नहीं किया। जब राजेश खन्ना को अंजू महेंद्रू के जरिए ये मालूम चला कि sanjeev kumar और हेमा मालिनी के बीच ऐसी दरारें और गलतफहमियां पड़ रही हैं, तो उन्होंने sanjeev kumar से बदला लेने के लिए एक प्लान बनाया। हुआ ये कि प्रीमियर के फंक्शन पर sanjeev kumar ऑडियंस से अलग स्टेज पर अपनी चीफ गेस्ट वाली चेयर पर बैठे थे। अचानक थोड़ी देर बाद उन्होंने देखा कि राजेश खन्ना हेमा मालिनी के साथ उनके हाथों में हाथ डाले हुए वहां आए और स्टेज पर चीफ गेस्ट की कुर्सी पर नहीं, नीचे ऑडियंस रो में बैठ गए। sanjeev kumar इस बात से बहुत हर्ट हो गए। sanjeev kumar भी स्टेज पर अपनी चीफ गेस्ट की कुर्सी से उठे और नीचे उतरकर ऑडियंस की रो में राजेश खन्ना और हेमा मालिनी से थोड़ी दूरी पर जाकर बैठ गए। हेमा मालिनी भी वहां sanjeev kumar को देखकर शौक हो गई। हेमा मालिनी समझ गई कि ये राजेश खन्ना का प्लान था sanjeev kumar को हर्ट करने का, और वो ये भी जान गई थी कि अनजाने में ही सही मगर वो भी इस प्लान में शामिल हो चुकी थी। sanjeev kumar इस घटना से बहुत हर्ट हुए, उनके दिल को बड़ी चोट लगी थी। उनके दोस्तों ने उन्हें बहुत बार समझाने की कोशिश की कि इसमें हेमा मालिनी की कोई गलती नहीं है, ये सारा राजेश खन्ना का प्लान था उनसे बदला लेने के लिए, उन्हें चोट पहुंचाने के लिए। मगर sanjeev kumar इस बात को इतना ज़्यादा अपने दिल से लगा चुके थे कि उन्हें हेमा मालिनी पर भरोसा ही नहीं हो रहा था। इस गलतफहमी ने sanjeev kumar और हेमा मालिनी के रिश्ते को पूरी तरह से तबाह कर दिया। sanjeev kumar और हेमा मालिनी के रिश्ते की जड़ को ही खत्म कर दिया। जब हेमा मालिनी और sanjeev kumar का रिश्ता टूटा तो sanjeev kumar की वन साइडेड लवर यानी एक तरफा प्रेमिका मशहूर एक्ट्रेस सुलक्षणा पंडित बहुत खुश हुई। दरअसल सुलक्षणा पंडित sanjeev kumar से बहुत प्यार करती थी, मगर sanjeev kumar सुलक्षणा पंडित से प्यार नहीं करते थे। इसी वजह से sanjeev kumar ने सुलक्षणा पंडित के शादी के प्रस्ताव को भी ठुकरा दिया था। जब sanjeev kumar का हेमा मालिनी के साथ रिश्ता टूटा तो सुलक्षणा पंडित को बहुत खुशी हुई। उन्हें लगा कि अब संजीव उन्हें स्वीकार करेंगे और उनके पास आ जाएंगे। मगर sanjeev kumar प्यार में पड़ने, फिर शादी करने की कोशिश करने, फिर शादी के ना होने, इन सब प्रक्रमों से बहुत ऊब चुके थे, बहुत घबरा गए थे। इसीलिए कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हेमा मालिनी से रिश्ता टूटने के बाद sanjeev kumar ने फैसला कर लिया कि अब वो ज़िंदगी भर कुंवारे ही रहेंगे, किसी से शादी नहीं करेंगे। जब sanjeev kumar ने यह फैसला कर लिया कि वो ज़िंदगी भर कुंवारे रहेंगे, किसी से शादी नहीं करेंगे, तो सुलक्षणा पंडित ने भी फैसला कर लिया कि अगर वो sanjeev kumar से शादी नहीं कर पाएंगी तो फिर वो भी ज़िंदगी भर किसी से शादी नहीं करेंगी, ज़िंदगी भर कुंवारी ही रहेंगी। sanjeev kumar के बारे में एक और बात बहुत कही जाती है कि sanjeev kumar ने अपनी पूरी ज़िंदगी किराए के घर में ही बिता दी, कभी भी उन्होंने अपना घर नहीं खरीदा, जबकि ये सच नहीं है। sanjeev kumar ने बहुत बार घर खरीदने की कोशिश की थी। sanjeev kumar की official biography Sanjeev Kumar an actor's actor के मुताबिक एक बार तो sanjeev kumar मशहूर डायरेक्टर चेतन आनंद के बंगले के बगल में अपना एक बंगला खरीदने वाले थे। सारी बात फाइनल हो चुकी थी, मगर रजिस्ट्री के एक हफ्ते पहले ही बंगला बेचने वालों के परिवार में झगड़ा हो गया, जिसकी वजह से उन लोगों ने बंगला बेचने का प्लान कैंसिल कर दिया और sanjeev kumar बंगला खरीदते खरीदते नहीं खरीद पाए। sanjeev kumar की मुंह बोली बहन अंजू महेंद्रू बताती हैं कि sanjeev kumar ने बहुत बार घर खरीदने की कोशिश की, मगर बार-बार कुछ ऐसा हो जाता था कि वो नहीं खरीद पाते थे। कभी sanjeev kumar सोचते कि पचास हज़ार का घर है तो पचास हज़ार का बजट बनाते, तो तब तक वो घर अस्सी हज़ार का हो जाता। जब वो अस्सी हज़ार का बजट बनाते तब तक वो घर एक लाख पार हो जाता। कुछ ना कुछ ऐसा हो जाता था कि sanjeev kumar घर नहीं खरीद पाते थे। इसी वजह से उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी किराए के घर में ही बिता दी। अंजू महेंद्रू sanjeev kumar की कंजूसी से जुड़ा हुआ एक और बड़ा ही मीठा किस्सा बताती हैं। अंजू महेंद्रू बताती हैं कि हर साल जब वो sanjeev kumar को राखी बांधती थी तो sanjeev kumar उन्हें पाँच सौ रुपये देते थे। एक साल अंजू महेंद्रू ने sanjeev kumar से कहा कि इस बार उन्हें पाँच सौ रुपये नहीं चाहिए, इस बार वो गोल्डन टिश्यू प्लेटेड साड़ी लेने वाली हैं, जो कि उस वक्त तकरीबन ढाई हज़ार रुपये की आती थी।
sanjeev kumar ने अंजू महेंद्रू से कहा, पागल मत बनो, अभी दस बहनें और लाइन में खड़ी हैं मुझे राखी बांधने के लिए। सबको अगर ढाई ढाई हज़ार रुपए की गोल्डन टिश्यू प्लेटेड साड़ी देने लगूंगा तो कंगाल हो जाऊंगा। मगर अंजू महेंद्रू मानने को तैयार नहीं थी। अंजू महेंद्रू ने sanjeev kumar का सूटकेस खोला, उसमें से ढाई हज़ार रुपये निकाले और बस घर से भाग गई। जैसे ही मकान के बाहर पहुंची कि अचानक उन्हें sanjeev kumar की एक ज़ोरदार आवाज़ सुनाई पड़ी। उन्होंने पीछे मुड़कर देखा तो देखा कि sanjeev kumar उनके घर के छज्जे पर खड़े हुए हैं और उन्होंने अपने हाथ में अंजू महेंद्रू का गोल्डन प्लेटेड लाइटर ले रखा है और उस गोल्डन प्लेटेड लाइटर को हंसते हुए उन्हें दिखाते हुए हवा में झुला रहे हैं। वो गोल्डन प्लेटेड लाइटर ढाई हज़ार से भी बहुत ज़्यादा महंगा था। बस फिर क्या था, अंजू महेंद्रू चुपचाप वापस घर में आ गई और उन्होंने वो ढाई हज़ार रुपये sanjeev kumar को वापस दे दिए। अब साल उन्नीस सौ तिरासी चौरासी आ चुका था और sanjeev kumar की तबीयत अब थोड़ी-थोड़ी ख़राब रहने लगी थी। जब sanjeev kumar की तबीयत थोड़ी-थोड़ी ख़राब रहने लगी थी तभी से sanjeev kumar को ये महसूस होने लगा था कि अब उनका अंत निकट है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक sanjeev kumar ऐसा मानते थे और अपने कई इंटरव्यूज़ में वो ये बता भी चुके थे कि उन्हें लगता था कि उनके परिवार के सभी मर्दों को किसी बहुत बड़े तपस्वी साधु ने शाप दिया है। शाप ये कि उनके परिवार का कोई भी मर्द पचास साल से ज़्यादा नहीं जी पाएगा। इसी वजह से उनके दादाजी भी पचास साल से पहले ही मर गए, उनके पिताजी जेठालाल भी पचास साल से पहले ही मर गए, यहाँ तक कि उनका छोटा भाई जो उनसे भी छोटा था वो भी उनसे पहले ही मर गया। इसीलिए sanjeev kumar को लगता था कि वो भी पचास साल से पहले ही मर जाएंगे। इसीलिए sanjeev kumar उस तपस्वी साधु को अपना सबसे बड़ा दुश्मन मानते थे। उन्हें लगता था कि वैसे सामान्यतः उनकी मौत पचास साल से पहले नहीं होगी, मगर उस साधु के शाप की वजह से उन्हें इतनी कम उम्र में पचास साल से पहले ही मरना पड़ेगा। इसीलिए कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक sanjeev kumar अपनी होने वाली मौत को एक सामान्य मौत नहीं बल्कि एक हत्या मानते थे, एक नृशंस हत्या। और अपनी नृशंस हत्या का नृशंस हत्यारा वो उस साधु को मानते थे, उस साधु के उस शाप को मानते थे। छह नवंबर सन उन्नीस सौ छियासी का वो दिन, इस दिन वही हुआ जिसका sanjeev kumar को डर था। छियालीस साल की उम्र में छह नवंबर सन उन्नीस सौ छियासी की सुबह सुबह sanjeev kumar अपने सोफे से उठकर नहाने के लिए बाथरूम में जा रहे थे कि अचानक से उन्हें साइलेंट हार्ट अटैक आया। sanjeev kumar वहीं गिर पड़े और ऑन स्पॉट sanjeev kumar की मौत हो गई।